नमस्कार, आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानुप्रिया। indore की phuti kothi को मनहूस क्यों कहा गया है, क्यों नहीं बन सकती इसकी छत? रणजीत हनुमान रोड के आगे phuti kothi चौराहा है जो पूरी तरह से आबाद हो गया है, लेकिन कुछ साल पहले यहाँ पर वीराना था और लोग phuti kothi जाने में डरा करते थे। ऐसा कहा जाता है कि phuti kothi एक मनहूस जगह थी और वहाँ पर शहर के लोग जाने में इसलिए भी डरते थे क्योंकि वहाँ से विभिन्न आवाजें आती थी और ऐसा कहा जाता है कि वहाँ भूत और प्रेतों का निवास है।
phuti kothi के साथ एक सबसे बड़ी कहानी ये भी जुड़ी हुई थी कि इसकी छत कभी भी नहीं बन सकी। इतिहासकार बताते हैं कि अंग्रेजों ने phuti kothi का निर्माण करवाया था और जब भी इसकी छत बनाने की नौबत आती है तो रात को इसकी छत अपने आप उड़ जाती है और पत्थर दूर दूर तक बिखर जाते हैं। कई बार इसकी छत बनाने का प्रयास किया गया, लेकिन इसकी छत कभी भी नहीं बनी। इसके बाद इसका नाम phuti kothi पड़ गया। फूटी इसलिए कि ये कभी भी पूरी तरह से नहीं बन पाई, इसलिए इसे phuti kothi कहा जाने लगा। अंग्रेज़ों के जाने के बाद होलकर महाराजाओं ने भी इसकी छत बनाने की कोशिश की, लेकिन उन्हें भी सफलता नहीं मिली। इसके बाद इस जगह को मनहूस मानकर छोड़ दिया गया और जो इसके पत्थर आसपास बिखरे थे उनसे indore जिला कोर्ट तथा हाई कोर्ट का निर्माण किया गया। आज भी phuti kothi की छत अधूरी है और यहाँ पर कई मंदिर बना दिए गए हैं ताकि बुरी आत्माओं का प्रवेश रोका जा सके। phuti kothi आज भी उसी अवस्था में है जिस अवस्था में पहले थी। हालांकि अब यहाँ पर विवाह आदि के कार्यक्रम भी होने लगे हैं और धीरे-धीरे लोगों का भय यहाँ से समाप्त हो गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.